दोस्तों, देश के मशहूर कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव का आज 21 सितंबर 2022 को निधन हो गया। बीते 10 अगस्त को जिम में वर्कआउट के दौरान राजू को दिल का दौरा पड़ा था। इसके बाद उन्हें एम्स में भर्ती करवाया गया था। 41 दिन से वेंटिलेटर पर मौत से जंग लड़ रहे राजू श्रीवास्तव ने आखिरकार आज अपने प्राण त्याग दिए। उनकी मौत पर देश की तमाम हस्तियों से लेकर आम लोगों में शोक की लहर। इस खबर में हम आपको बताने जा रहे हैं राजू के जीवन की कुछ खास किस्सों के बारे में। जी हाँ, आपको यह बात जानकर आश्चर्य होगा कि राजू श्रीवास्तव का असली नाम राजू नहीं बल्कि सत्यप्रकाश श्रीवास्तव था। वे कानपुर के एक मिडिल क्लास फैमिली के रहने वाले थे। उनके फेमस किरदार के कारण लोग उन्हें गजोधर भैया के नाम से भी बुलाते थे। राजू श्रीवास्तव को बचपन से ही मिमिक्री का शौक था। उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया था कि उनके स्कूल प्रिंसिपल ने हमेशा ही उनके मिमिक्री की प्रतिभा को प्रोत्साहित किया। कई लोग उनकी मिमिक्री का मजाक बनाते थे, लेकिन प्रिंसिपल ने कभी उनका साथ नहीं छोड़ा। राजू कई बार इलाके के क्रिकेट मैच में कमेंट्री भी किया करते थे। साल उन्नीस सौ बयासी में राजू श्रीवास्तव मौका तलाशने मुंबई चले आए। यहाँ महानगरी में उनका संघर्ष शुरू हुआ था। शुरुआती दिनों में अपना गुजारा करने के लिए उन्होंने ऑटो रिक्शा भी चलाया था। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में छोटे छोटे रोल किए। राजू श्रीवास्तव ने बॉलीवुड में अनिल कपूर की फिल्म तेजाब के जरिए कदम रखा था। इसके बाद सलमान की फिल्म मैंने प्यार किया, शाहरुख खान की बाजीगर, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, वाह तेरा क्या कहना, मैं प्रेम की दीवानी हूँ जैसी फिल्मों में अभिनय किया। साल 2005 में राजू श्रीवास्तव ने स्टार वन पर प्रसारित होने वाले show the great Indian laughter challenge में हिस्सा लिया था। वे इस शो में उप विजेता रहे थे, लेकिन इस शो ने उन्हें देश में कॉमेडी की दुनिया का बादशाह बना दिया। इसी शो के बाद उन्हें घर घर में गजोधर भैया के नाम से जाना जाने लगा। राजू श्रीवास्तव ने कॉमेडी के अलावा भी अन्य जगहों पर हाथ आजमाए। उन्होंने टीवी के मशहूर reality show Bigg Boss three में भी हिस्सा लिया था। इसके बाद वे कॉमेडी शो महामुकाबला सीजन सिक्स और नच बलिए जैसे शो में नजर आए। राजू श्रीवास्तव अमिताभ बच्चन के बड़े फैन हैं। अमिताभ की एक्टिंग का उन पर इतना असर पड़ा, उन्होंने अमिताभ की तरह एक्टिंग करना, बोलना, उठना, बैठना सब शुरू कर दिया। उन्हें अमिताभ बच्चन की मिमिक्री के लिए पहली बार पचास रुपये का इनाम मिला था। राजू श्रीवास्तव ने कॉमेडी के बाद राजनीति में भी हाथ आजमाया। साल 2014 में उन्हें समाजवादी पार्टी ने कानपुर से लोकसभा का टिकट दिया। हालांकि इसके कुछ ही दिनों बाद उन्होंने टिकट वापस करके भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया था। पीएम मोदी ने उन्हें स्वच्छ भारत मिशन का चेहरा भी बनाया था। राजू श्रीवास्तव की प्रेम कहानी बिल्कुल फिल्मी थी। राजू की पत्नी का नाम शिखा है। राजू को शिखा से प्यार था। हालांकि उनसे शादी करने के लिए राजू को करीब 12 साल का इंतजार करना पड़ा था। 17 मई उन्नीस सौ तिरानवे को राजू ने शिखा से शादी कर ली थी। उनके दो बच्चे अंतरा और आयुष्मान हैं। राजू श्रीवास्तव बीते इकतालीस दिनों से मौत से लड़ रहे थे। जिम में वर्कआउट के दौरान राजू को हार्ट अटैक आया था। इसके बाद उन्हें एम्स में भर्ती कराया गया था, जहां उन्होंने इकतालीस दिन मौत से जंग लड़ी। आखिरकार आज सुबह उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए।